आप सभी लोग को Pihu's Kitchen में स्वागत है। तो आज हम बनाएँगे एक कप गेहूँ के आटा से पेड़ा। मावा का पेड़ा आप लोग बहुत बार खाए हैं, पर इस बार आप लोग गेहूँ के एक कप आटा से आप पेड़ा बनाकर यहाँ पर तैयार कर सकते हैं। तो होली आ रही है तो उस पर ये मिठाई स्पेशल आप लोग बनाकर जो आपके घर आपके फ्रेंड मेहमान आए उनको ये खिलाइए। किसी को यकीन नहीं होगा कि आप एक कप गेहूँ के आटा से आप ये मिठाइयाँ बनाकर आपने तैयार किए हैं। तो देखिए आज मैं आपसे बोलती हूँ कि अगर हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ आप लोग लाइक और शेयर सब्सक्राइब करने के लिए मत भूलिए, ज़रूर आप लोग कर देना। हमारे घर में तो हमारी बच्ची जो इतना मीठा खाती है कि हम आपसे क्या बताएँ। तो हम कैसे भी मिठाइयाँ बनाएँ, एक हफ़्ते के अंदर में जो है ख़त्म ही हो जाता है। हमें फिर एक एक हफ़्ते के बाद हमें बनाना ही पड़ता है। तो हमें कोई ना मिठाइयाँ बनाकर तैयार करना ही पड़ता है। तो चलिए यहाँ पर हम सबसे पहले ले लेते हैं एक कप हमारा है गेहूँ का आटा। तो देखिए एक कप हमारा हो गया आटा। इसका जो है हम चौथाई भाग यहाँ पर ले रहे हैं। एक कप हमारा घी है। तो हम कुछ घी हम अभी यहाँ पर हम डाल रहे हैं और घी है थोड़ा हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। तो देख सकते हैं हम ले लिए हैं यहाँ पर कढ़ाई। तो कढ़ाई को हम गैस ऑन कर कर रख दिए हैं और घी भी एक चम्मच यहाँ पे हम ले लिए हैं और घी हम आपको दिखाएँगे बाद में लेना है। तो देखिए यहाँ पर जो है हमने आटा को गैस का फ्लेम जो है एकदम स्लो आंच पर हम भूनना है, इतना भूनना है, थोड़ा समय लगेगा। जब तक इसका जो है कलर चेंज ना हो जाए, थोड़ा लाल ना हो जाए, तब तक आपको यहाँ पर आटा चलाते हुए भूनना है। तो आपने यहाँ पर देख सकते हैं जो तीन से चार मिनट हो गया है, इसका जो है हल्का सुन कलर चेंज हुआ है। अभी जो चाहिए वो चेंज नहीं हुआ है। जो अगर आपको एक अच्छे पेड़ा का टेस्ट लाना है एकदम ओरिजिनल, तो आपका जो है गैस का आंच एकदम स्लो कर कर यहाँ पर चलाते हुए भूनना है। आपको यहाँ पर घबराने के नहीं है। आइए अगर वो तो लाल हो जाएगा, अगर गैस का फ्लेम आप ज़्यादा हाई रख देंगे तो तुरंत ही लाल हो जाएगा, पर एकदम सुनहरा तक यहाँ पर चलाते हुए एकदम भीनी से आंच पर भूनना है कि हमारा जो है आटा एकदम जैसे आप मार्केट का लाते हैं पेड़े एकदम ओरिजिनल वैसे ही अगर आपको बनाना है तो यहाँ पर आपको थोड़ा समय लगेगा आटा को भूनने में। तो देखिए यहाँ पर है थोड़े थोड़े घी डालते हुए आटा को यहाँ पर भूनना है। हमें एक ही बार घी हम नहीं डालेंगे यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर जो है हम पूरे आधा कप जो है हमारी लग गया है घी और हम आपको दिखाएँगे कि अभी कहाँ घी की ज़रूरत पड़ेगी। तो हमें जो आटा है थोड़े थोड़े ही घी से ही भूनना है, हम एक ही बार नहीं यहाँ पर ऐड किए हैं। तो देखिए यहाँ पर जो है हमने चीनी का पाउडर बनाकर रखे थे बनाने से मिठाइयाँ पहले ही, तो हमने पाउडर को भी अच्छे से यहाँ पर मिक्स करते हैं। देखिए कितना अच्छे से हमें यहाँ पर मिक्स हो गया है। आटा में थोड़ी थोड़ी जो है बेंडिंग भी आ गया है। कलर अभी हल्का चेंज हुआ है, पूरा जो चाहिए वो नहीं चेंज हुआ है। गैस का जो है आँच एकदम स्लो कर कर भून। मैं आपसे बात करने में भूल गई हूँ, मैंने मिल्क पाउडर इसलिए डाले हैं कि जो मार्केट में मिलते हैं तो मावा का मिलते हैं ना, पेड़े। तो अगर ओरिजिनल एकदम मावा का टेस्ट लाना है तो आपने अगर मिल्क पाउडर नहीं है तो यहाँ पर आप मलाई ले सकते हैं। तो देखिए हमने फिर से यहाँ पर जो है एक चम्मच बड़े वाले चम्मच से जो है घी हम यहाँ पर ले लिए हैं। थोड़े थोड़े घी डालते हुए हमने यहाँ पर भूनना है। तो आपका पूरा टोटल घी लग जाएगा, एक कप पूरे लग जाएगा इसको बनाने में। तो हमने देखिए यहाँ पर थोड़ा जो है कलर यहाँ पर चेंज हो गया है, कुछ हुआ है अभी थोड़ा और हमें करना, अभी अच्छी तरीके से जो चाहिए वो नहीं तैयार हुआ है। तो आपने यहाँ पर देख सकते हैं जो आटा में है तो यहाँ पर आप देखिए अच्छे से जो है बेंडिंग आने लगी, हमारा जो है पेड़े का मिश्रण बनकर तैयार है। तो अब चलिए एक हम दूसरे बर्तन में इसको हम निकालते हैं ठंडा होने के लिए। हमें पूरे ठंडा यहाँ पर नहीं करना है, थोड़ा गर्म और थोड़ा ठंडा ही चाहिए तभी ये जो है। तो यहाँ पर देखिए जो है थोड़ा गर्म ही है, एकदम पूरे ठंडा नहीं है। तो ठंडा अगर कर देंगे तो आपका थोड़ा बनाने में प्रॉब्लम होगा, तो थोड़ा ठंडा थोड़ा गर्म चाहिए। तो देखिए यहाँ पर हमने लिए तो यहाँ पर देखिए हमने लिए हैं कोपरेल का मुरादा। अगर आपके पास मुरादा नहीं है तो आपके पास चीनी का भूरा है तो उससे भी आप कोट कर सकते हैं। तो देखिए हमें इसी तरह जो है हम अपना बनाएंगे। यहाँ पे आपकी चॉइस है, आपकी इच्छा है तो आपने गोल शेप में भी जैसे पेड़ा मार्केट में मिलते हैं उसे भी बना सकते हैं। थोड़ा हमने लंबा इसका शेप जो रखे हैं। तो देखिए इसी तरह जो है इसका बैंड इतना कितना अच्छा से जो है हमारा पेड़ा परफेक्ट बन रहा है। थोड़ा घी अगर आपके पास कम घी है तो यहाँ पर अगर बंद नहीं रहा है, फुट फुट जा रहा है तो आप यहाँ पर थोड़ी सी दूध की छींटा मार सकते हैं तो एकदम आपका परफेक्ट बनने लगेगा। तो देखिए जो है हमें दूध की यहाँ पर छींटा नहीं मारनी पड़ी, हमने यहाँ पे इतना काफ़ी घी डाल दिए हैं। तो हमारी सब देखिए यहाँ पर मिठाइयाँ बनकर तैयार हमने कर दिए हैं। तो इसी तरह जो है आप हम अपना बना दिए हैं लंबा शेप में। तो अगर आपकी चॉइस है यहाँ पर गोल भी रह सकते हैं। देखिए कितनी अच्छे से देखने में इसका कलर और लुक भी है, खाने में इतना टेस्टी है कि हम आपसे क्या बताएं। तो आप मार्केट का एक बार बनाएंगे, मार्केट का लाना भूल जाएंगे। क्यों ही हज़ार रुपये मार्केट में देने जाएंगे। एक कप अगर गेहूं के आटा से आप इतनी महंगी मिठाइयाँ घर पर तैयार कर सकते हैं तो बाज़ार में क्यों ही जाएँ लाने के लिए। तो तो देखिए यहाँ पर आपको हम तोड़ के दिखा रहे हैं बिना मावा का जो है हमारा पेड़ा एकदम मार्केट की तरह एकदम खस्ता और एकदम टेस्टीदार बनकर एक कप गेहूं के आटा से तैयार है। तो आप लोग भी एक कप गेहूं के आटा से होली पर आप बनाकर सभी को खिला सकते हैं, फिर किसी को यकीन नहीं होगा कि आप एक कप गेहूं के आटा से बनाए हैं। तो देखिए आज की रेसिपी हमारी आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी है प्लीज़ आप लोग लाइक और शेयर सब्सक्राइब करने के लिए मत भूलिए। मैं मिलूंगी आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में।